Hi, this is Jasmeet from Jasmeet Classes. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, अपने घर पर सेव होंगे। तो गाइस, आप सबके बहुत ज़्यादा डाउट्स आ रहे हैं कि हमारे एग्ज़ाम सबमिट हुए हैं या फिर नहीं हुए, हमारी जो कहते हैं हमने जो ईमेल करी थी उनको वो उन तक पहुंची है नहीं पहुंची है, हमें कोई भी कंफर्मेशन मेल नहीं आया, या फिर कुछ स्टूडेंट्स ने एक शीट कहते हैं पोर्टल पे अपलोड करी और बाकी ईमेल कर दी। कुछ स्टूडेंट्स ने ईमेल आठ बजे के बाद भी करी और कुछ स्टूडेंट्स ने साढ़े पाँच और छः के बीच में ही ईमेल कर दी। आइए जानते हैं इन सभी बातों का सोल्यूशन क्या है और क्या रहने वाली है आज की वीडियो। बहुत ज़्यादा रहेगी इंपॉर्टेंट, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले बात करने वाली है, जैसे आप मान लीजिए कि आपका जब भी एग्ज़ाम होता है, आप जो पोर्टल है ओबी का उसको लॉगिन करते हैं, आपके सामने कुछ इस तरीके से शो करता होगा हमेशा, ठीक है। क्योंकि ये दिक्कत इस बार आ ही रही है सभी स्टूडेंट्स को, वहाँ पर उन्हें अपलोड करने का ऑप्शन नहीं दिखा रहा। मैं सभी की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कह सकते हैं कि जो मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स हैं उनको ये दिक्कत आ रही है। देखिए, इसके लिए कहते हैं कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। आपको कहते हैं क्लियरली बोल रखा है एसओएल ने कि अगर आपका एग्ज़ाम सबमिट नहीं हो पाता चार घंटे के अंदर अंदर तो आप एक घंटा एक्स्ट्रा ले सकते हैं, ठीक है। अगर तब भी सबमिट नहीं हो सकता तो आप कहते हैं पाँच और साढ़े पाँच घंटे के बीच में अपनी जो पीडीएफ फाइल है वो हमें ईमेल कर दें, जो भी सब्जेक्ट के सामने वहाँ पे आपको ईमेल आईडी शो करती है। बेसिकली कुछ टाइम पहले एसओएल ने एक लिस्ट भी जारी करी है, हर सब्जेक्ट की अलग ईमेल आईडी है और आपको उसी पर ही सेंड करनी होगी, तभी आपका पेपर चेक होगा, वरना आपका पेपर चेक नहीं होगा। एट the end आपका एब्सेंट मार्क कर दिया जाएगा, ठीक है। अब जो सेकंड सबसे मेन जो दिक्कत आ रही है वो ये आ रही है कि हमें कोई भी कंफर्मेशन मेल नहीं आया एसओएल की तरफ से कि हमारी जो पीडीएफ फाइल है वो सबमिट हुई है या फिर नहीं हुई है ईमेल करने के बाद, ठीक है। जब आप पोर्टल पे अपलोड करते हो तो, तो आपको ईमेल आ जाती है कि आपने इतनी पीडीएफ और इतनी कहते हैं वहाँ पे शीट्स आपने अपलोड कर दी, लेकिन ईमेल के बाद कोई भी आपको कंफर्मेशन मेल नहीं आ रही है। उसके लिए आपको डरने वाली कोई भी बात नहीं है। अगर आप लोग ईमेल एकदम टाइम से कर रहे हैं, जो आपको बताया गया है कि let's let suppose आपका पेपर स्टार्ट हुआ दोपहर के ढाई बजे, तो आपको ईमेल सिर्फ साढ़े सात और आठ के बीच में ही करना होगा, ठीक है। आप उसके बाद कर रहे हैं तो ये गलती आपकी है। अब उस पर एसओएल आपका पेपर एक्सेप्ट करता है नहीं करता, उस पर कहते हैं कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, ठीक है। ये गलती आपकी मानी जाएगी, क्योंकि आप खुद देखिए कि आपको पाँच घंटे का समय ऑलरेडी दे दिया गया है। मेरे हिसाब से कहते हैं इतना मतलब पेपर लेंथी नहीं होता, सिर्फ चार ही क्वेश्चन करने होते हैं, तो पाँच घंटे मोर देन इनफ होगा मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आप अपना एग्ज़ाम प्लीज़ टाइम सबमिट करें और पहले ही मेल मत कर दीजिए। अगर पेपर अपलोड नहीं होता, वेबसाइट डाउन जाती है, कुछ भी होता है, आपको जो भी बताया गया टाइम टेबल आप उसके अकॉर्डिंग ही अपने एक्शंस लीजिए। अब बात कर लेते हैं, बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रखे हैं कि हमने एक पीडीएफ फाइल अपलोड करी पोर्टल के ऊपर और नीचे कहते हैं सबमिट के बटन पर क्लिक कर दिया, ठीक है। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिन्होंने कहते हैं चारों पीडीएफ फाइल अपलोड तो कर दी पोर्टल पर, लेकिन नीचे सबमिट के बटन पर क्लिक ही नहीं किया। अब उस सिनेरियो में अभी कोई भी शॉर्ट ही नहीं है कि आपकी जो पीडीएफ फाइल है वो उन तक पहुंचेंगी या फिर नहीं पहुंचेगी। You have to wait for the results. अगर आप चाहें तो एसओएल कैंपस जा सकते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग जाने का कहते हैं कोई भी फ़ायदा आपको नहीं होगा, ठीक है। वहाँ पे क्लियरली मेंशन था, वहाँ पर भी जैसे मान लीजिए कहते हैं इसकी एडवाइजरी आई थी, हमने आपसे कहते हैं कहा भी था कि जब भी आप कहते हैं पोर्टल पे पीडीएफ फाइल अपलोड करेंगे, एट the end आपको सबमिट एंड रिव्यू पे क्लिक करना होगा, तभी जाके आपकी आंसर शीट प्रॉपर तरीके से सबमिट हो पाएगी, ठीक है। यहाँ तक। और इसी के साथ साथ बहुत स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनके एक या फिर दो एग्ज़ाम छूट गए हैं, तो आपको बता दूं उसके लिए वो स्टूडेंट्स अभी कुछ नहीं कर सकते। आप अपने बाकी के एग्ज़ाम्स दीजिए। ये जो आपके एग्ज़ाम रह गए हैं ये एग्ज़ाम आपके सिक्स सेमेस्टर में नहीं होंगे। सिक्स सेमेस्टर होने के बाद दोबारा से बैक के फॉर्म निकलेंगे, तब जाकर आपके वो वाले एग्ज़ाम होंगे, ठीक है। उसका भी कोई भी सोल्यूशन नहीं है। और जिन स्टूडेंट्स का एडमिट कार्ड नहीं आया है या फिर जिन स्टूडेंट्स को कहते हैं दिक्कत आती है वो भी पोर्टल लॉगिन करने में या फिर लॉगिन होता ही नहीं है, तो आप उनको सिंपली ईमेल कर सकते हैं, एज सिंपल एज that, ठीक है। चारों पीडीएफ फाइल आपको एक ही बार में सेंड करनी होंगी ईमेल पर। और बहुत से स्टूडेंट्स की दिक्कत आई है, उन्होंने लास्ट एग्ज़ाम में ये वो ईमेल आईडी थी, यहाँ पर अपना पेपर सेंड किया और ऑलमोस्ट काफ़ी स्टूडेंट्स को रात को मेल आई है दो बजे के आसपास कि आपकी जो ये ईमेल थी ये कहते हैं सेंड नहीं हुई है। और जबकि उन स्टूडेंट्स ने एकदम सही से कहते हैं मतलब मेंशन किया था ईमेल आईडी भी और एकदम टाइम से सेंड किया था। तो अब देखिए ये जो कहते हैं मिस्टेक है या तो कहते हैं एसओएल की तरफ से है, ठीक है, कि उस सब में कहते हैं उन तक मेल वो डिलीवर्ड नहीं हो पाई। उसके लिए आप ज़रूर कहते हैं एसओएल कैंपस जाइए, कोई भी दिक्कत की बात नहीं होगी, डेफिनेटली आपकी बात सुनी जाएगी। आप दिखाइए कि आपने एग्ज़ाम अपना एकदम टाइम से सबमिट किया था साढ़े सात और आठ के बीच में, और तब भी आपको कहते हैं वापस रिवर्ट आया कि आपका ईमेल उन तक पहुंचा ही नहीं। कुछ बहुत ही एकदम बेसिक और इम्पॉर्टेंट डाउट्स आ रहे हैं आप सबके, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी था क्लियर करना। I hope कि आप सबके जो भी डाउट्स अब सभी डाउट्स क्लियर हो चुके हैं। इसी के साथ साथ कोई और डाउट रहता है तो मुझे बताएं आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ साथ नीचे कमेंट बॉक्स में मैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया है आपको नोट्स के लिए, आप नोट्स परचेज़ कर सकते हैं। बीए प्रोग्राम के नोट्स अब आ चुके हैं वेबसाइट के ऊपर, तो आप जाके वो भी चेक कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत से ऐसे अपडेट्स आते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और आप तक वो नहीं पहुंच पाते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करके प्रेस कर लें बेल आइकन को भी, ताकि आप सभी को सभी अपडेट्स एकदम टाइम से मिल जाएँ।